प्रष्टाचार में लिपत जितने भी चहरे हैं वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं जो लोग प्रष्टाचार में लिपत है उन पर जब एजन्सियां कारवाई करती हैं तो एजन्सी अपना हमला किया जापा है जब कॉर्ड कोई फैसला सुनाता है तो कॉर्ड पर सवाल उठाए जाते हैं देश के भीतर बैठी और देश के बहार बैठी भारत विरोधी शक्तियों का एक जूट होना स्वाभाविक है ये शक्तियां किसी भी तरह भारत से विकास का एक कालखन छिन लेना चाहती है आज भारत का सामर्द अगर फिर बुलंदी की तरफ जा रहा है तो इसके पीछे हमारी एक मजबूत नीव है ये नीव ये नीव हमारी समयधानी संस्ताओं की है हमारे constitutional institutions की है इसलिए आज भारत को रोकने के लिए हमारी इस नीव पर चोट की जा रही है समयधानी संस्ताओं पर प्रहार किया जा रहा है उन्हें बजनाम करने का अभियान छेड़ा जा रहा है उनकी credibility उनकी विश्व से जिजा खत्म करने की साजीज की जा रहे थे जो लोग प्रश्टाचार में लिपत है उन पर जब एजन्सियां कारवाई करती है तो एजन्सियों पर हमला किया जा पा है जब कौड कोई फैसला सुनाता है तो कौड पर सवाल उठाये जाते हैं नाइक प्रानाली पर हमले होते हैं आप सब देख रहे हैं कुछ दलोंने मिलकर ब्रश्टाचारी बचाओ अभियान छेड़ा हुआ है आज ब्रश्टाचार में लिपत जितने भी चेहरे हैं वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं पूरा देश ये देख रहा है, देश समझ रहा है साथियों, ब्रश्टाचार ने हमारे देश का बहुत नुक्षान किया है दिमक के तरह देश को खोखला किया है ब्रस्टाचार ने देश की जनता देख रही है कि पहले की सरकारों ने किस तरह ब्रस्टाचार के खिलाब कारवाई के नाम पर केवल खाना कुरी की थी लेकिन पिछले नव साल में भाजपा सरकार ने ब्रस्टाचार के खिलाब जो अभ्यान चलाए उसने आज ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों दोनों की जड़े हिला दिया कॉंग्रेश सांसन के दोरां बैंकों को जम करके लूटा बैंकों का करीब बाईस हजार करोड रुप्य का नुक्सान करके ये लोग विदेश भाग गई आज भाजपा सरकार ने इन लोगों की करीब करीब बीस हजार करोड रुप्य की संपत्ति जबत करवा दी पुरे देश की जनता आज ब्रस्टाचारियों पर हो रही कारेवाश ये खुश है मैं जहां जाता हूं लोग यही कहता है मोदी जी रुकना बद अब जब हम इतना सारा करेंगे तो कुछ लोग तो नाराज होंगे होंगे अपना गुसा भी निकालेंगे लेकिन इनके जूठो आरोपों से न देश जुकेगा न ब्रस्टाचार के विरुत कारवाई थमने व हुआ है